मित्रों, मेरे साथ मिलकर बोलिए ओम गणेशाय नमः। मित्रों, इस वीडियो में मैं आपको संकट चतुर्थी व्रत की संपूर्ण पूजन सामग्री बताने वाली हूँ, तो आप पेन कॉपी ले लें और लिख लें ताकि विधि पूर्वक पूजन करने में कोई सामग्री आपसे छूट ना जाए। मित्रों, संकष्टी चतुर्थी व्रत को सबसे पहले माँ पार्वती ने अपने संतान के संकट दूर करने के लिए रखा था। इससे ही आप इस व्रत का महत्व समझ सकते हैं कि जिस व्रत को माँ आदि शक्ति ने भी रखा हो, उस व्रत को हम सभी को अवश्य रहना चाहिए। सभी को माँ पार्वती ने यह वरदान भी दिया था कि जो इस व्रत को रखेगा उसके संतान के सभी संकट दूर होंगे। इसलिए इस व्रत को संकट चौथ, सकट चौथ और संकष्टी चतुर्थी के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, मेरे चैनल का नाम है Indian Recipes with Seema. मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो मित्रों, अब व्रत की संपूर्ण सामग्री मैं आपको बताती हूँ। पूजा के स्थान पर गणेश जी की प्रतिमा स्थापित कर लें। गंगा जल, हल्दी, चावल, चंदन, कुमकुम, गुड़, चना, आटे का दीपक तैयार कर लें। घी का दिया जलाना है। तिल, तिल का विशेष महत्व इस पूजन में। चीनी, दूर्बा, पान के 2 पत्ते, 3 सुपारी, 2 हल्दी की गांठ। आपको मौसमी फल जो मिल जाते हैं, संतरा, सेब फल, अमरूद लें। नारियल, आटा, पंचामृत, माचिस, जनेऊ, अगरबत्ती। आरती के लिए दीपक तैयार कर लें घी का, रक्षा सूत्र, कपूर, हवन सामग्री। यह भी बता दूंगी कैसे बनाना हवन सामग्री। पूजा के लिए लाल पीले फूल जो मिल जाते हैं वो ले लें। यदि आपको बेलपत्ती मिल जाए तो बेलपत्ती लें। भगवान को स्नान कराने के लिए एक पात्र में जल और दूर्वा लें। हवन करने के लिए हवन कुंड और कंडे की आवश्यकता होगी। कोई भी पूजा हो तो कलश स्थापना बहुत ज़रूरी होती है, तो किसी भी पात्र में जल लें, उसके ऊपर अशोक या पान के 5 पत्ते रख लें और उसके ऊपर से दीपक जलाएंगे। ये तिल गणेश चौथ या संकटा चौथ है, तो इसमें तिल का भोग लगता है, तो इसमें तिल के लड्डू और मगज के लड्डू चढ़ाएं, इससे भगवान को भोग लगाएं। यदि आपको गोबर मिल जाए गौर गणेश बनाने के लिए तो वो ले लें और किसी भी लकड़ी के पाटे के ऊपर लाल या पीले कलर का आसन बिछाकर उसके ऊपर केले के पत्ते का आसन लगाएं। यहाँ मेरा लकड़ी का मंदिर है, इसलिए पाटे की जरूरत नहीं पड़ी। ये गाय का दूध है। गाय के दूध से इस पूजा में चंद्रदेव को अर्घ देते हैं, इसलिए आप गाय के दूध का यूज़ करें। पूजा में चढ़ाने के लिए केला ले लें। आपके पास जो फल हो आप उसे भगवान को अर्पित कर सकते हैं। यह हवन सामग्री है। हवन सामग्री में चीनी, शहद और घी डालकर हवन करें। फ्रेंड्स, मैं इस तरीके के वीडियो आपके लिए लाती रहती हूँ, तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Okay friends, bye bye.